नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKClasses में। सत्तरवीं BPSC के लिए आज का जो अपना टॉपिक रहने वाला है, ये टॉपिक है इंडिया यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर। विस्तार से इसके बारे में बात करेंगे। शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबा दें। वीडियो अच्छा लगता है तो अधिक से अधिक इसको शेयर कर सकते हैं आप। तो चलिए शुरू करने से पहले इस फिगर को समझ लेते हैं। इंडिया ये अपना देश है, भारत। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से पहले हम लोग रूट को देखेंगे। यहाँ से रूट जो है ये यूएई की तरफ जाएगा पहले, जो कि समुद्री मार्ग होगा। यूएई से सऊदी अरब, सऊदी अरब से लेकर के अगर आप देखेंगे तो ये रेल मार्ग है, रेल मार्ग से जाया जाएगा। फिर जॉर्डन, इसराइल, पुनः जो है समुद्री मार्ग के द्वारा इसको फ्रांस, इटली एवं अन्य देशों के साथ कनेक्ट किया जाएगा। तो हमको ध्यान में रखना है कि इस कॉरिडोर में कौन-कौन से देश इसके तहत जो है शामिल हो रहे हैं। उम्मीद है आपने मैप से समझा होगा कि India, UAE, Saudi Arab, Jordan, Israel, France, Germany, ये सब कहीं पर ये जो मार्ग है ये समुद्री मार्ग है, कहीं पर रेलवे लाइन का विस्तार किया जाएगा। विस्तार से इस टॉपिक को देखते हैं, क्या कहता है कि हाल ही में संपन्न जी ट्वेंटी जो कि भारत में संपन्न हुआ है, इसमें विभिन्न देशों के साथ कई सारे समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए, जिसमें से एक महत्वपूर्ण समझौता है भारत मध्य यूरोप आर्थिक गलियारा IMEC, India Middle East Europe corridor. Figure आप लोगों ने देख ही लिया है। बात करेंगे इस कॉरिडोर के तहत समुद्री मार्ग एवं रेलवे लाइन का निर्माण कर भारत एवं यूरोप की कनेक्टिविटी को बढ़ाया जाएगा। यहाँ फिगर में आप देख रहे हैं कि यहाँ समुद्री मार्ग और यहाँ पर रेलवे मार्ग, इसका निर्माण करके भारत से यूरोप तक कनेक्टिविटी को जो है बढ़ाया जाएगा। इसके तहत सर्वप्रथम भारत को समुद्री मार्ग द्वारा मिडिल ईस्ट से जोड़ा जाएगा, जिसे ईस्ट कॉरिडोर कहा गया है। इंडिया सबसे पहले मिडिल ईस्ट के देशों से जुड़ेगा, जिसे ईस्ट कॉरिडोर नाम दिया गया है। इसके द्वारा भारत को ईस्ट कॉरिडोर के अंतर्गत अरेबियन गल्फ से जोड़ेंगे। तत्पश्चात ईस्ट कॉरिडोर से रेलवे मार्ग के द्वारा मिडिल ईस्ट से जोड़ा जाएगा। पुनः मिडिल ईस्ट से यूरोप तक समुद्री मार्ग द्वारा जोड़ा जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि किस जगह हम लोग जलीय मार्ग का प्रयोग कर रहे हैं, कहाँ पर जो है रेलवे लाइन का प्रयोग कर रहे हैं। इंडिया से ईस्ट कॉरिडोर, ईस्ट कॉरिडोर से मिडिल ईस्ट, मिडिल ईस्ट से यूरोप।
इस कॉरिडोर में शामिल देश देखिए कौन कौन सा है। भारत है, यूएई है, सऊदी अरब है, जॉर्डन है, इजराइल है, इटली, फ्रांस, जर्मनी। तो सवाल बन सकता है ना कि कौन सा शामिल नहीं है, तो ध्यान रखना है कौन सा शामिल है। मैप अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपको निश्चित ही जो अच्छे से याद हो जाएगा। इंडिया, यूएई, फिर सऊदी अरब, जॉर्डन, इजराइल, जॉर्डन, इजराइल, फिर सीधा आप चले जाएंगे इटली, फ्रांस, जर्मनी। बात करेंगे इसके क्या जो हैं उद्देश्य रहे हैं। तो कहता है यह गलियारा एशिया, अरब की खाड़ी एवं यूरोप के बीच एकीकरण करने हेतु बनाया गया है। ध्यान रखना है, यह गलियारा एशिया, अरब की खाड़ी और यूरोप के बीच एकीकरण करने के लिए बनाया गया है तथा आर्थिक विकास को बढ़ाने के लिए इस गलियारे का निर्माण किया जाएगा। कहता है यह परियोजना partnership for global infrastructure investment PGII, partnership for global infrastructure investment का हिस्सा है। और ये जो परियोजना है इसे चीन के बीआरआई के विकल्प के रूप में जो है देखा जा रहा है और बीआरआई को स्थापित करने के उद्देश्य से भी इसका निर्माण किया जा रहा है। कहता है कि पश्चिमी देश आपस में मिलकर वित्त पोषण के माध्यम से विभिन्न देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास के लिए वित्त प्रदान करेंगे। इसके तहत आने वाले जो भी पश्चिमी देश हैं वे आपस में मिलकर ऋण के माध्यम से अन्य क्षेत्रों का विकास करेंगे। आगे कहता है कि PGII के माध्यम से ग्लोबल दक्षिणी देशों में बुनियादी ढांचों का विकास किया जाएगा और इसके विकास में तेजी लाई जाएगी दक्षिण के जो भी देश हैं। तो इसका उद्देश्य हम लोगों ने देखा है। बात करेंगे PGII की, ये है क्या। तो कहता है कि वर्ष 2021 में यूके में आयोजित G7 शिखर सम्मेलन के दौरान PGII की घोषणा की गई थी। ध्यान रखना है 2021 में यह इसकी घोषणा की गई। अगले वर्ष जो बैठक हुई G7 की 2022 जर्मनी में PGII की आधिकारिक तौर पर घोषणा की गई, अर्थात इसे लॉन्च कर दिया गया है 2022 में। कहता है कि सार्वजनिक और निजी निवेश दोनों के माध्यम से विकासशील देशों में बुनियादी ढांचों परियोजनाओं को वित्त पोषण कर विकास किया जाएगा। ये इसका PGII का जो है आप कह सकते हैं मोटो है। वैश्विक स्तर पर belt and road initiative BRI के जवाब में G7 जो देश है उसका ये एक पहल है। ध्यान रखना है, अच्छे अच्छे प्रश्न बन सकते हैं इन जगहों से।
बात करेंगे कि जो BRI है या PGII है, ये दोनों फिलहाल तो आमने सामने हैं। हालांकि दोनों के उद्देश्यों की अगर बात करें तो कहता है कि वैश्विक व्यापार और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सड़कों, बंदरगाहों, पुलों, संचार इत्यादि के माध्यम से महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचों का विकास के लिए देशों को वित्त प्रदान करना तथा वैश्विक विकास करना और पूरी दुनिया में कनेक्टिविटी बढ़ाना, दोनों का उद्देश्य बिल्कुल सेम ही है। हालांकि BRI एक अलग ही ट्रैक पर चल पड़ा है और BRI के अलग ट्रैक पर चल पड़ने के कारण उसके जवाब में G7 देशों के द्वारा PGII ये पहल शुरू किया गया है। अभी जानेंगे कि BRI अलग ट्रैक पर क्यों चल पड़ा और क्या दिक्कतें आ रही है इससे। उम्मीद है आप समझ रहे हैं। ये जो योजना है, ये जो कॉरिडोर है, इसे BRI का विकल्प समझा जा रहा है। आइए जानते हैं क्यों। कहता है कि वर्ष 2013 में चीनी राष्ट्रपति के द्वारा BRI परियोजना की शुरुआत की गई थी। ध्यान रखना है 2013 में, जिसका उद्देश्य चीन से यूरोप में, रोम से पूर्वी एशिया तक आने जाने वाले प्राचीन व्यापारिक मार्गों को पुनर्जीवित करना था। ये काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट था, लेकिन इसमें कई सारी समस्याएं आने लगी। हालांकि इसका उद्देश्य जो है ये था कि चीन से यूरोप, रोम में पूर्व एशिया तक आने वाले जो भी प्राचीन व्यापारिक मार्ग थे उनको फिर से स्टार्ट करना। हालांकि चीन की नीति कम विकसित देशों को कम विकसित देशों को ऋण प्रदान करके उन पर अधिकार कर उनके साधनों का दोहन किया जाने लगा। ये यहाँ पे आके BRI से लोग जो हैं या BRI से अन्य देश जो हैं कटने लगे या उनके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई। मतलब आप ये समझ लें एक नया संगठन बना लिया PGII या नया कॉरिडोर के विकल्प के रूप में उन्होंने सोचा, क्योंकि चीन की प्रारंभिक मंशा जो थी वो काफ़ी क्लियर थी कि जो पुराने व्यापारिक मार्ग हैं उसको जो है पुनर्जीवित किया जाएगा, इससे देशों के बीच में कनेक्टिविटी बढ़ेगी। लेकिन चाइना के द्वारा जो भी कुछ ऐसे देश हैं जो छोटे हैं, इन द सेंस कि ज़्यादा उनको कर्ज दे करके और फिर उन पर अधिकार करने की कोशिश करना, अर्थात उनके साधनों पर, संसाधनों पर अधिकार कर लेना। हालिया वर्षों में चाइना कई सारे देशों के साथ इस तरह के गेम कर चुका है। श्रीलंका का हम्बनटोटा देख लीजिए आप, ये अपनी पूंजी वहाँ पे लगाता है और फिर उसकी डिमांड करता है। नहीं देने पर यह करार करा लेता है कि 100 वर्षों तक ये इसके हक में रहेगा, 200 वर्षों तक ये वाला इस चीज़ का वो यूज़ करेगा। तो ये कहीं ना कहीं जो मंशा थी या जिस उद्देश्य के लिए बनाया गया था उस ट्रैक से हट गया।
सबसे बड़ी बात है कि इन क्षेत्रों में कि अगर मान लेते हैं कि कोई बीआरआई का कोई लाइन या कोई PROJECT जो है मोरक्को देश से जा रहा है। अब मोरक्को देश में चाइना अपने ही, यूँ कहें कि अपने ही सामानों की खपत करता है, अपने ही लेबर्स को लगाता है। इससे होता है कि उनके लोगों को ज़्यादा पैसे में बुला करके मोरक्को में काम करवा लिया जाता है, लेकिन जिस देश में काम हो रहा है वहाँ के लोगों को इससे प्रॉब्लम होती है, उन्हें रोज़गार नहीं मिलता है। और जो चीज़ सौ रुपये में बन सकती थी, चाइना उसे तीन हज़ार रुपये में बना करके उसको दिखाता है कि लो तैयार हो गया, अब तुम्हें तीन हज़ार देना है। और अगर ऐसे में वो नहीं दे पाता है तो चाइना के पास, चाइना उस देश को ये विकल्प देता है कि ये वाला बंदरगाह इतने वर्षों के लिए मेरा, ये वाला एयरपोर्ट मेरा। तो इस तरह से हड़पने की नीति उसकी बन गई थी। ऐसे में यह अपने उद्देश्य से जब हटने लगा तो जी सेवन देशों ने इसके विकल्प के रूप में जो है कॉरिडोर भारत, मध्य और यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर की आधारशिला रखी। उसके बाद इस बीआरआई PROJECT का अपने देश के द्वारा भी विरोध किया गया है, बिल्कुल किया भी जाना चाहिए, क्योंकि यह जो है पाकिस्तान द्वारा कब्जा किए गए क्षेत्र से जा रहा था, गुजर रहा था बिना भारत की सहमति के, और देशों को घेरने की नीति इससे आज के समय में सभी देश जो हैं वाकिफ़ हैं, इसलिए उन्होंने इसका पुरजोर तरीके से विरोध किया है। आगे देखते हैं क्या कहता है। देशों को ऋण प्रदान कर उन पर अधिकार करके उनके साधनों का दोहन किया जाने लगा। ऐसे में पश्चिमी देशों ने चिंता जाहिर की, जिसके संदर्भ में बीआरआई के विकल्प के तौर पर PGII की शुरुआत की गई। कहता है जी सेवन देशों का तर्क है कि इनकी जो ये पहल होगी, मतलब PGII, ये जो है पूरी तरीके से पारदर्शी होगा। इसके तहत जलवायु परिवर्तन परिवर्तन पर नकारात्मक प्रभाव ना पड़े, इसका ख्याल करके बुनियादी ढांचों का विकास किया जाएगा। अर्थात हम जो भी परियोजनाएं बनाने वाले हैं इसमें जलवायु परिवर्तन, वहाँ की विविधता इत्यादि चीज़ों का भी ख्याल रखा जाएगा। इसके अलावा PGII के माध्यम से लैंगिक समानता तथा स्वास्थ्य संबंधी सुधार भी किए जाएंगे। ये PGII का अपना तर्क है और वे दुनिया को ये बता रहे हैं कि बीआरआई के विकल्प के रूप में हम क्यों आए हैं। हम जो देंगे वो ऋण होगा। चाइना जो है ऋण के रूप में कुछ और देता है लेकिन मांगता कुछ और है। बात करेंगे इसके कुछ किए गए कार्यों की, कुछ पहल की, तो कहता है इंडोनेशिया सहित कई देशों में स्वच्छ ऊर्जा, दूरसंचार आदि कई परियोजनाओं की इसके द्वारा घोषणा की गई है। अमेरिकी एजेंसी अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम के द्वारा भारत के स्वास्थ्य स्वास्थ्य बुनियादी ढांचों में 15 मिलियन डॉलर से अधिक का निवेश किया गया है, ताकि इसके द्वारा स्वास्थ्य संबंधी क्षेत्र, मेडिकल के क्षेत्र में सर्जरी, फिर नेत्र क्लिनिक, इन सभी का पूरी तरीके से विकास हो और इससे जो वंचित लोग हैं उनको इसका लाभ मिल सके।
इसके अलावा किफ़ायती महिला स्वच्छता उत्पाद भी प्रदान किए जाएंगे। तो ये इसके पहल हैं। आगे कहता है यूरोपीय संघ ग्लोबल गेटवे कार्यक्रम 2021 से 2027 तक महत्वपूर्ण कनेक्टिविटी परियोजनाओं में 300 बिलियन निवेश किया जाएगा। ये कौन कर रहा है? यूरोपीय संघ ग्लोबल गेटवे 300 बिलियन जो है ये निवेश कर रहा है, जिसमें कि आधा जो होगा लगभग 50% ये अफ्रीकी देशों पर खर्च किया जाएगा। इनकी जो पहल है ये पहली चीज़ आप यूँ समझें कि मैनिफेस्टो की तरह इन्होंने बता दिया है कि 300 बिलियन हम लोग जो है 2021 से 27 तक करेंगे खर्च, जिसमें कि लमसम 50% जो है अफ्रीकी देशों के विकास में करेंगे। आगे कहता है कि लैटिन अमेरिका और कैरेबियन, एशिया का क्षेत्र, प्रशांत महासागर का क्षेत्र और 90 से अधिक, इन सभी क्षेत्रों में 90 से अधिक परियोजनाओं की जो है इसके तहत शुरुआत कर दी गई है। तो हमें ध्यान में रखना है कि PGII के द्वारा क्या-क्या महत्वपूर्ण कार्य किए गए हैं। आगे अगर इसके निष्कर्ष की बात करें तो कहता है कि PGII और BRI की आलोचना के बाद चीन ने इसमें सुधार करने की बात कही है। हालांकि जब चाइना को मालूम चला कि PGII या ऐसा एक कॉरिडोर बन रहा है तो उसने इसमें सुधार की बात कही। हालांकि वो सुधरेगा बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उसका निर्माण ही इसलिए किया गया था BRI का, ताकि अपने पड़ोसी देशों पर उसको घेर करके उस पर दबाव बनाया जा सके। जो कम विकसित देश हैं या, या जो छोटे देश हैं उनको कर्ज में डुबा के उनके साधनों का, संसाधनों का दोहन किया जा सके। और इसकी नीति को वो बदल ही नहीं सकता है, क्योंकि उस नीति को लेकर के ही वो चीज़ स्टार्ट की गई थी। भारत द्वारा विरोध करने के बावजूद भी जो है पाकिस्तान के द्वारा कब्जे क्षेत्रों पर उसके द्वारा जो है परियोजना का निर्माण किया गया। ये उसकी कहीं ना कहीं आक्रामकता या उसकी चालबाजी को दर्शाता है। लेकिन जब उसे या जब उसने PGII के प्रावधानों को देखा, उसके द्वारा किए जाने वाले कार्यों को देखा, उससे उसको मालूम चला कि लोग जो है किस ओर जा सकते हैं। हालांकि चाइना जो है इसमें सुधार करने की बात कह रहा है ताकि विभिन्न देश इसकी ओर आकर्षित हो सकें। कई सारे अफ्रीकी देशों पर वर्तमान में चाइना ने अपने PROJECT स्टार्ट कर दिए हैं। दूसरे देशों में जाता है, 100 रुपये की चीज़ को 5000 रुपये में बनाता है, खुद के आदमी ले जाता है, खुद का सामान सब चीज़ अपना काम करता है ताकि उसका खपत हो सके। उसके सामान की बिलिंग वो खुद करता है और हिसाब सामने वाले से लेता है। हालांकि वर्तमान में उसने इसमें सुधार करने की बात कही है ताकि अन्य देश जो है, जो BRI की तरफ पहले देख रहे थे कि उनके देशों में ये परियोजना के द्वारा विकास होगा, कहीं वो इसकी तरफ ना देखने लगे, इसलिए उन्होंने उसने सुधार की बात की। यदि विभिन्न देशों को BRI में सकारात्मक पहलू देखने को मिले और यह ऋण पर फोकस होकर कार्य करे, ना कि अधिकार पर, तो PGII और BRI दोनों ही विकासशील देशों के लिए बेहतर विकल्प के रूप में देखा जा सकता है। ऐसे में कहा जा सकता है कि शीर्ष पर पहुंचने की दौड़ में सभी पक्षों को लाभ प्रदान करेगी ये दोनों योजनाएं। कौन PGI के साथ है, कौन BRI के साथ है, अब एक समझ लें आप कि दोनों में प्रतिस्पर्धा चल रही है। इसमें लाभ होगा देशों को कि किसके साथ उन्हें अच्छी डील मिल रही है, कौन उनके लिए ज़्यादा बेहतर है, उन्हें ऑप्शन सब मिलेंगे। दोनों की उपलब्धता विविधता लाने में मददगार साबित होगी। ये था अपना आज का टॉपिक। इस टॉपिक में हम लोगों ने देखा कि ये जो परियोजना है कॉरिडोर वाला, ये कहाँ से कैसे जा रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसमें शामिल देश कौन कौन से हैं वो हमें ध्यान में रखना है। <clears throat> फिर हमें ध्यान में रखना है कि BRI के विकल्प के रूप में ये क्यों है, क्यों इसको ऐसा माना जा रहा है कि BRI का विकल्प है। फिर हमें ध्यान में रखना है कि BRI क्या था, इसके क्या उद्देश्य थे और ये किस ट्रैक पर चला गया, भारत द्वारा इसका क्यों विरोध किया गया। फिर हमें ध्यान रखना है कि PGII की जो महत्वपूर्ण जो पहल हैं वो क्या-क्या उनके द्वारा किए जा रहे हैं भारत में, अन्य देशों में, और अंततः जो है निष्कर्ष में हमें बात करनी है। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए।